नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल डेली न्यूज अड़ापर और दोस्तों आज है 17 जुलाई यानि की आज अपएक्स काउंसिल की मीटिंग में IPL 2020 की किस्मत का फैसला हो सकता है हाला कि दोस्तों एतना तो कंफर्म है कि BCCA इस बार IPL को कराना चाहता है लेकिन किस जगह पर और शेडूल क्या होगा इस पर भी दोस्तों इस मीटिंग में ही चर्चा होगी इसके लावा भी दोस्तों कई मुद्दे होंगे जिन पर इस मीटिंग में चर्चा होगी लेकिन में मुद्दा जो है वो IPL ही रहेगा दोस्तों कल हमने एक खबर डाली थी कि IPL 2000 भी CUAE में होगा क्योंकि मुंबई में कुविट के केसे जो है वो काफी जादा हैं उसी को लेकर BCCI के एक सूत्र ने बताया कि हमारी पहली प्राजमिक्ता तो भारत में ही IPL को और्गिनाइज करवाने की है अगर यह पॉसिबल हुआ तो लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर विदियोशों के लिए दो देश हैं वो लाइन में है श्रिलंका और UAE लेकिन इन दोनों में से ऐसी खबरे आ रही हैं कि UAE में IPL कराने के लिए BCCI आज अनौन्समेंट कर सकता है खाला कि दोस्तों उस अधिकारी ने कहा कि हम सरकार से भी बात करेंगे कि क्या भारत में IPL कराया जा सकता है लेकिन दोस्तों इसके चांसे काफी कम दिखाई दे रहे हैं उन्होंने ये भी कहा कि अगर IPL विदेश में होता है तो इसका खर्चा भी बढ़ेगा तो हम काफी बारी किसे सिचुएशन को मॉनिटर कर रहे हैं लेकिन हमें इतनी प्लानिंग जरूर करनी होगी कि हम तुरंट कोई एक्शन ले सके क्योंकि जिस तरह से ICC जो है वो यहाँ पर वर्ल्ड कप को लेकर लगातार जो अनॉंसमेंट है उसको डिले कर रहा है उसके हिसाप से ऐसा लग रहा है कि वो एंड टाइम पर इसकी अनॉंसमेंट करेगा और फिर हमें तयार रहना हुआ कि हम उस एंड टाइम पर IPL के लिए पॉजिटिव कदम उठा पाएं इस कं बाकी वर्ल कप होता है नहीं होता है वो बात की बात है साथ में दोस्तों बात करें सेप्टेंबर विंडो की तो ये भी खबरें आई थी कि IPL सेप्टेंबर में शुरू हो रहा है और इसके लिए BCCI मान भी गया है लेकिन दोस्तों अभी तक कोई भी ऑफिशल अनॉंसमें इस पर नहीं आई है और उमीद करते हैं कि आज की जो मीटिंग होगी उसमें इस पर फैसला लिया जाएगा और पॉसिबल है कि हमें आज IPL को लेकर कोई बड़ी अपडेट देखने को मिल सकती है तो जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बैल की गंटी को दबा लें ताकि कोई भी अपडेट सीधा आप तक सबसे पहले पहुँचे वहीं पर दोस्तों इसके अलावा कुछ और मुद्दे होंगे जिन पर इस मीटिंग में चर्चा होगी जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं तो दोस्तों इसी तर से सपोर्ट करते रहिए और फेक न्यूस से दूर रहिए और अपडेट रहिए धन्यवाद